Hello everyone, welcome to math easy जी। आज हम सीखने वाले हैं profit and loss, लाभ हानि। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि मैं लास्ट में आपको एक बेहतरीन सी ट्रिक बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप profit loss आसानी से निकाल सकते हैं। और जैसा कि मार्केट में बहुत से ऑफर आ रहे हैं कूलर पे, फ्रिज पे, एसी पे, और उस ऑफर का आप फ़ायदा उठा पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें profit loss सीखने के लिए जानना होगा सीपी, एसपी। सीपी मतलब होता है cost price, जिसे क्रय मूल्य या लागत मूल्य कहते हैं। इस मूल्य पे दुकानदार कोई भी सामान खरीद करके लाता है। और एसपी सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य पे सामान को हमें बेचता है। तो चलिए profit जानते हैं क्या होता है। profit वो होता है जिस मूल्य पे दुकानदार सामान को बेचता है और जिस मूल्य पे सामान को खरीद के लाता है उसके डिफरेंस को हम profit कहते हैं। अगर सेलिंग प्राइस ज़्यादा होता है cost price से तो हमें profit होता है, दुकानदार को profit होता है। और loss क्या आता है, अगर दुकानदार cost price से कम पे बेचता है किसी सामान को तो उसे loss होता है यानी हानि होता है। आइए परसेंटेज कैसे निकालते हैं इसका। तो profit परसेंट निकालने के लिए हमें क्या करना होता है, profit upon cost price into hundred, यानी कि profit होता है S P minus C P upon C P into hundred. ये हो गया फार्मूला। अब आइए loss परसेंट क्या होता है, हानि परसेंटेज। तो हानि परसेंटेज के लिए हानि upon cost price into hundred equal to हानि होता है सीपी माइनस एसपी, यानी कि जब हमारा सेलिंग प्राइस जब cost price से कम होता है तो हमें हानि होती है। तो CP minus SP upon CP into hundred कर दिया हमने। आइए एक क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन हमने लिया हुआ है, एक दुकानदार कूलर को तैंतीस सौ रुपये में बेचकर दस परसेंट लाभ कमाता है, तो कूलर का क्रय मूल्य क्या है। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया आपको, ये गर्मी का मौसम चल रहा है तो कूलर और फ्रिज एसी की हमें आवश्यकता है, तो ऐसा ही क्वेश्चन हमने लिया है। और ये आपको व्यवहारिक जीवन में आप एकदम अच्छे तरीके से सीख जाएंगे, आपको कभी दिक्कत ही नहीं आएगी profit loss में। अब आइए देखते हैं, ट्रिक से मैं बताने वाला हूं आपको। तो सबसे पहले हम जानते हैं लाभ। लाभ होता है एसपी माइनस सीपी, यानी इस तरीके से हमें एसपी सेलिंग प्राइस जो होगा सीपी प्लस लाभ, अब आइए, चूंकि सीपी जो होता है हंड्रेड परसेंट होता है, यानी कोई भी क्रय मूल्य जो होता है वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। अब उस पर दस परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट profit ले करके दुकानदार हमें सामान को सेलिंग प्राइस पे बेचता है। अगर उससे कम में बेचता है तो उसे loss होता है। अब आइए, profit यहाँ पे कितना है, दस परसेंट है, यानी कूलर को दुकानदार दस परसेंट profit पे बेच रहा है। इस तरीके से सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगी, cost price plus profit, यानी कि hundred plus ten equal to one hundred ten percent हो जाएगा। इसकी वैल्यू क्या है, कूलर के सेलिंग प्राइस क्या है, तैंतीस सौ रुपये है, तो इसके बराबर हमने तैंतीस सौ रख दिया। अब क्या होगा, इसको हम इसमें जो कॉमन है उसको कट कर लिया हमने, सिंप्लीफाई कर लिया, तो हमें ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा, यानी एक परसेंट बराबर तीस रुपए का हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से सीपी जो होगा, क्योंकि सीपी हम जानते हैं कि अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है, तो सीपी की वैल्यू हंड्रेड परसेंट है, एक परसेंट की वैल्यू तीस है, तो हंड्रेड परसेंट बराबर हो जाएगा तीस into hundred equal to three thousand हो जाएगा। इस तरीके से हम बहुत ही अच्छे तरीके से हमने profit loss को समझा। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। अगर कोई आपको क्वेश्चन नहीं आता है तो क्वेश्चन को कमेंट में लिखना। आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you, thank you so much.